हलो दोस्तों वेलिकम बैक टू दी चैनल डॉक्टर कमल व्लोक्स और अभी का सीन कुछ ऐसा है आज का जो इन टॉपिक है काफी ज्यादा इंपोर्टेंट और काफी ज्यादा सर्चेबल टॉपिक है यूट्यूब पे कि हमारा जो दात वो क्यों गिस रहा है दात गिसने के का राण और क्या इसका इलाज है इस वीडियो में डिश्कस करें गे कि क्या कौन कौन से कारण है जिनकी वजय से हमारे लाथ किस ते ःच्ग हो सकता है तो ये स्कनारेंग म towns और लिचानल को सब्सक्राइब कर दें सब्सक्राइब और भाना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टाइम पर मिलते रहें तो चलिए वीडियो करते हैं, स्टार्ट इसके तीन होते हैं, इरोजन, एट्रीजन, एबरेजन ठीक है, अब तीनों में अलग-अलग तरह की जो चीजे होती है अलग-अलग हमें देखने को मिलता है, जो भी है, इसके सिंटम्स जो है, अलग-अलग है और जो इसका क्लिनिकल फाइंडिंग्स है, वो अलग-अलग है तो सबसे पहले होता है हमारा इरोजन है अब इरोजन किया ने है एक तरह से दो चीजों में हमारा होता है कि इद टो चाहिज और एक औससे डो इसके तरह से यह आटक करता है कोई इसमें बैक्टीरियल इंफेक्शन नहीं है, कि यह तरह हमारे दात घिण रहा है कईजान दान्थ गिसते हैं कैई गिशन कि कोई एस्प गिस रहे हैं जिसके वज़े से हमारे धान्थ गिसते हैं जिन लोगों को कॉल ड्रिंग्स में पीने की यादत होती है या कोई भी acidic food, in the sense कि कोई fast food है या कुछ खटा चीजें खाने का ज़्यादा शोंक है यह निये कि normally आप जो खा रहे हैं उतना चल जाता है बड़ ज़्यादा जो लोग खाते हैं खटी चीजें acidic वाली चीजें उससे क्या होता है कि हमारी जो ऊपर की layer है तीन layers होती है क्योंकि acid से वो जो layer है वो कमजोर पड़ जाती है उसके pores कमजोर हो जाते हैं तो वो layer धीरे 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 किस्ती है उसके बाद dentine dentine के बाद pulp और धीरे धीरे sensitivity स्टार्ट हो जाती है तो वही है कि यह चीज थोड़ा सा avoid करें आप क्योंकि ज्यादा ना पिए तो उनमें भी देखा गया है कि उनका जो औरल केविटी है उनमें दिक्कत होती है बैट ब्रेथ की प्रोग्लम होती है और acid बनने की वज़े से जो superficial layer है हमारी enamel वो भी दिरे-दिरे कमजोर हो जाती है और इसका जो last जो option होता है वो ज्यादा तर आर्शिटी की तरफ ही जाता है अगर हम इसका time पे proper treatment नहीं कराते है तो यह है कि अगर आपको इस तरह की चीज़ दिख रही है कि ताथ किसना स्टार्ट हो गया आपका तो अपने नियरभा इंटीस के पास जाएं और आप दिखाएं ताकि वह आपको जो भी है चीज़ें बता सकें explain कर सकें कि अभी किस स्टेज पे और इसमें क्या इसका treatment बने रहा तो पहला तो हो गया इरोजन ठीक है यह chemical or acid और यह जो इरोजन है यह mostly यंग बच्चों में देखा गया मतब जो यंग एज के जो बंदें उनमें देखा गया मतब बि आप फूल काते हैं उसकी वज़े से होता है जो हमारे पास at reason at reason में क्या होता है आप photo में देख सकते हो at reason एक तरह से जो layer इसमें भी घिसती है, इनेमल की जो लेयर है, बट ये हमारा खुद की जो हमारी बैड हैबिट्स है, उसकी वज़े से होता है, लाइक हम रात को किट-किट आते हैं दान्त को, दान्त घिसते हैं खुदी, मुस्ली ये ओल्ड एज परसंस में दिखता है, मिडल एज और ओल्ड एज के जो बंदे हैं, उनमें देखा गया है, वही 35 से लेके, 60-70 साल की एज में, उनको क्या है, दान्त किट-कटाने की आदत है, और दान्त दीरे-दीरे उनके घिस जाते हैं, फोटो में देख सकते हो, तो धीरे-दीरे जैसे लेयर कमजोर होगी उपर की, तो देंटीन से पल गया, तो धीरे-दीरे sensitivity स्टाट हो जाती है, तो वही है, कि उनमें क्या करते हैं, हम नाइट-गार देते हैं, ठीक है, एक लेयर हो जाती है, दोनों दातों के बीच में, एक मतलब सेपरेशन हो जाता तो तो प्रिटमेंट उसका बनता है उसके एकोंडिंग लिए आपका वो डिसाइड कर सके ठीक है अब लास्त है अब आप नाम से सोच सकते हो अब अब लोगों को क्या होता है आदत होती है ब्रशिंग बहुत तेज करने की बहुत जादा दान्त को रगड़ते हैं 10-15-20 मिनि सेशन हो जाता है तो वही है कि आप सोफ्ट ब्रशिंग करें और इतना मत घिसे दातों को मैंने कई चीजों में देखा है कि दातों को पूरा रगड़ा जाता है 15-20 मिनिट तक उससे क्या होता है वह अब रेजन हो जाता है तो उसमें क्या होता है सेंस्टिविटी दिये जाते हैं तो फिर वही है कि दिये जाते हैं ठीक है ठीक है तूथ पेस्ट में हेसें सेंसर डाम दिये जाता है अगर सेंसिटिविटी स्टार्ट हो गी फिर सेंशन के जाता है तो इस धाम है तो बाहराई घर ऑब ट्रिश्र 수 अगा跑WAY. तो उसके बाद उसकी RCT होती है, रूट के नाल ट्रीटमेंट किया जाता है, आपको मैं दिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, रूट के नाल ट्रीटमेंट का, अगर थंडा गरम लग रहा है, कई बार फिलिंग से भी ठीक हो जाता है, कि अगर सूपरफीशली है, सेंस् लिंक्स की मैंने वीडियो बनाई हुए है, और RCT के उपर भी एक डिटेल वीडियो बनाई हुए है, उसका भी मैं दिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, अगर आप देखना चाहते हो, और फिलिंग कौन कौन सी कैसे कैसे कराई जाती है, तो आप दिस्क्रिप्शन ब तो टाइमली आप चेक करा लेते हो, दिखा लेते हो नियर बै देंटिस्टे, तो फिलिंग से आपका बच जाएगा, दात नहीं तो फिर RCT जाता है, फिर RCT के बाद कैप लगाने पड़ती है, तब जाके आपका नॉर्मल जो डेंटिशन है, वो सेट हो जाता है, यही था, तो इस वीडियो में मैंने बदाया कि कैसे कैसे दात गिसते हैं, क्या कारण होते हैं दात गिसते हैं और इसका क्या इलाज है, त्रीटमेंट के लिए मैंने आपको बदाया कि जो दात गिसने वाली चीज है, उसमें फिलिंस होती है, अलग अलग फिलिंस है, आप डिस्क्रि की वज़े से भी होता है कईयों में कुछ और एक्सिस बनी होती है तो वो यह नहीं कि पर्टिकुलर दांद गिसने की वज़े से यह आपको सेंस्टिविटी हो रही है उसके अलग-अलग कारण हो सकते हैं तो यहीं है उसको एक तरह से आपका डाइगनॉस बन जाएगा तो डाइगनॉस बनने के बाद उसका treatment लाइन ओफ ट्रीटमेंट उसके इसाब से मैनेज होगा तो इस वीडियो में यहीं तक जिनλοगोंने चैनल को सब्सक्राइब किया चैनल को कर दें सब्सक्राइब और जदा से जदा वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जिन को ये दिक्कत है नाद घीस रहे हैं तो वीडियो को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में आप से कोई भी अगर आपको क्वेरी है तो आप पूछ सकते हो मैं अपना फो अपना बहुत ही रीजनेबल रेट से अपना ट्रीटमेंट करा सकते हो ठीक है मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो में थैंक यू सो मच झाल